नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। पेंशन की टेंशन नरेंद्र Modi सरकार की, भारतीय जनता पार्टी नीत राज्य सरकारों की बढ़ती जा रही है। सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकारों ने और भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने, यूँ कहें कि बीजेपी ने पूरी तरह से एक पेंशन विरोधी रवैया अपनाया, उस रवैये ने सरकारी कर्मचारियों को मौजूदा दौर में बीजेपी के खिलाफ इस कदर खड़ा कर दिया है कि चाहे आप हिमाचल प्रदेश के नतीजे देखें या मध्य प्रदेश का जो तीन दिसंबर को नतीजा आएगा उसे देखने की कोशिश करें, तो कहीं ना कहीं सरकारी कर्मचारियों की पेंशन का मुद्दा अब मौजूदा दौर की सियासत को इस कदर प्रभावित कर रहा है कि सरकारी कर्मचारी और उनका परिवार, सरकारी नौकरियों के लिए कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स और उनका परिवार, और इन सब से आगे बढ़कर चुनाव के दरमियान चुनाव ड्यूटी को संभालने वाले सरकारी कर्मचारी, ये सारे फैक्टर एक साथ इकट्ठे होकर चुनाव को किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं, इस मुद्दे को लेकर बीजेपी डरी हुई नजर आ रही है। लेकिन बीजेपी करे तो क्या करे, पेंशन का विरोध करना उसकी घोषित रणनीति का एजेंडा एक तरह से माना जा रहा है। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन व्यवस्था को बंद कर दिया। एक जनवरी 2004 के बाद बहाल होने वाले सरकारी कर्मचारियों को कोई पेंशन नहीं मिलती। अधिकांश राज्य सरकारों ने अटल बिहारी वाजपेयी की केंद्र सरकार के उस स्कीम को फॉलो किया और nps यानी new pension scheme की व्यवस्था को मंजूरी दी। nps में किसे क्या मिला सभी जानते हैं, लेकिन दबाव क्या होता है और उस दबाव का नतीजा क्या होता है, जरा चुनावी घोषणा पत्र और पेंशन लागू करने में अलग-अलग विपक्षी दलों की राज्य सरकारों की तेजी को देखिए तो समझ में आता है। हिमाचल प्रदेश की सुक्खू सरकार ने पेंशन बहाल किया, पंजाब की भगवंत मान सरकार ने पेंशन बहाल किया, छत्तीसगढ़ और और राजस्थान के कांग्रेसी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और अशोक गहलोत की सरकारों ने पेंशन बहाल किया, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी अपने राज्य में उसी पुरानी पेंशन व्यवस्था को बहाल करने का फैसला किया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्या कहती है? संसद में बीजेपी के सांसद वरिष्ठ नेता सुशील कुमार Modi कहते हैं कि सरकारी खजाने पर साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का बोझ पड़ेगा। सुशील Modi ये नहीं बताते कि लाखों करोड़ रुपए का पिछले दस सालों में 25 लाख करोड़, 24 लाख पंचानवे हजार करोड़ के करीब का लोन राइट ऑफ किया गया। उससे सरकारों पर ख-, उस, उससे सरकार की सेहत पर, सरकारी खजाने पर बोझ नहीं पड़ा।
दरअसल सरकारी कर्मचारी अब इस बात को समझ रहे हैं कि जो नेता, सांसद, विधायक खुद अपनी पेंशन खत्म नहीं करते, वो सरकारी कर्मचारियों की पेंशन खत्म कर चुके हैं। यदि कोई व्यक्ति संसद और विधानमंडल दोनों का सदस्य होता है, यानी सांसद और विधायक दोनों रहा है, तो उसे दो जगह से पेंशन मिलेगी। यदि कोई व्यक्ति विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा और राज्यसभा चारों का सदस्य रह चुका है तो उसे चारों जगह से पेंशन मिलेगी। सुशील Modi चौथे सदन के सदस्य हैं, वो विधान परिषद, विधानसभा, लोकसभा के सदस्य रह चुके हैं और अभी राज्यसभा के सदस्य हैं। लिहाजा जब वो रिटायर होंगे तो उन्हें चार पेंशन मिलेगी। लेकिन सुशील Modi और उनकी पार्टी मौजूदा दौर में विरोध करती है। नरेंद्र Modi संसद में बिना Old Pension Scheme का नाम लिए कहते हैं, विपक्षी दलों और विपक्षी पार्टी के सांसदों की ओर इशारा करते हुए कहते हैं कि आप लोग जो गलत परंपरा डाल रहे हैं, आने वाली पीढ़ियों को इस गलत निर्णय का फल भोगना होगा। वोट के लिए, लोगों को संतुष्ट करने के लिए जो काम कर रहे हैं, इसका परिणाम भुगतना होगा। लेकिन नरेंद्र Modi ये नहीं बताते कि उनकी सरकार के दौर में लगभग 25 लाख करोड़ के जो लोन राइट ऑफ हुए वो क्यों हुए। और सवाल यही है कि आज दिल्ली के रामलीला मैदान में जो जुटान हुआ है, उसमें अलग-अलग राज्यों के केंद्र के कर्मचारी संगठन और उनके कर्मचारी जुटे हुए हैं। उन कर्मचारियों की संभावित संख्या पर यदि नज़र डालें तो पूरे देश में उन राज्यों को छोड़कर जहां Old Pension Scheme बहाल कर दी गई है, तो तकरीबन 80 लाख के करीब सरकारी कर्मचारी बैठते हैं, केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी मिलाकर, जो अभी भी Old Pension Scheme के दायरे से बाहर है। तो 80 लाख सरकारी कर्मचारियों के इस इतने बड़े वोट बैंक को, इतने बड़े दबाव समूह को क्या भारतीय जनता पार्टी और बीजेपी की सरकार इस दौर में यूं ही भुला देगी? लगता तो नहीं है। क्या सरकारी कर्मचारियों को चुनावी ड्यूटी से अलग कर दिया जाएगा? क्या सरकारी कर्मचारियों पर सरकार को भरोसा नहीं है? और सरकारी कर्मचारी यदि चुनावी ड्यूटी से सरकार को ये लगता है कि चुनावी ड्यूटी करेंगे सरकारी कर्मचारी तो अपने मुद्दे को लेकर वो जिस कदर आक्रामक है, वो आक्रामकता कहीं ना कहीं वो एग्रेसिवनेस उनकी निष्पक्षता को प्रभावित तो नहीं करेगी? इन सवालों को लेकर दिल्ली हलकान है। इन सवालों को लेकर नरेंद्र Modi के नेतृत्व में चलने वाला प्रधानमंत्री कार्यालय और वित्त मंत्रालय हलकान है। इन सवालों को लेकर भारतीय जनता पार्टी के नीति नियंता हलकान है तो आरएसएस भी हलकान है। आखिर इनकी मांगें क्या है जो संगठन आंदोलन कर रहे हैं? इनकी मांगें हैं कि पीएफआरडी यानी पेंशन फंड रेगुलेटरी अथॉरिटी उसे खत्म किया जाए। उनकी मांग है कि पुरानी पेंशन व्यवस्था को बहाल किया जाए, क्योंकि जिस नई पेंशन व्यवस्था की गुंजाइश लगाने की कोशिश अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी, उससे सरकारी कर्मचारियों को मिला क्या? नई पेंशन और पुरानी पेंशन को अंतर को मोटे तौर पर समझने के लिए हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि पुरानी पेंशन व्यवस्था में जो मोटी मोटी बातें हैं जो हमारे दर्शकों को समझ में आती है वो मैं बता रहा हूँ। पुरानी पेंशन व्यवस्था में कोई सरकारी नौकरी करने वाला व्यक्ति, चाहे वो आईएएस हो या फोर्थ ग्रेड का कर्मचारी हो, डॉक्टर, प्रोफेसर, इंजीनियर, कोई भी हो, जिसने भी सरकार की नौकरी की है, सभी लोगों को उनकी अंतिम सैलरी जो रिटायरमेंट के आख पर ठीक पहले आखिरी महीने में मिलती थी, उस सैलरी के 50 प्रतिशत से, उस वेतन के 50 प्रतिशत यानी आधी राशि से उस व्यक्ति की पेंशन रिटायरमेंट के बाद के पहले महीने से शुरू होती थी और वो वेतन की तरह ही समय समय पर, जैसे वेतन बढ़ता है वेतन आयोगों के साथ, तो डीए के साथ, तो किसी और मुद्दे के साथ, उसी तरह से पेंशन भी बढ़ता रहता था। और उस पेंशन व्यवस्था को अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने जब खत्म किया, उसके बाद जो नई पेंशन व्यवस्था आई, उस नई पेंशन व्यवस्था के की चर्चा से पहले हमें यह भी जान लेना चाहिए कि जब पुरानी पेंशन व्यवस्था थी तब कर्मचारियों के पीएफ की भी व्यवस्था थी। जीपीएफ के नाम पर, प्रोविडेंट फंड के नाम पर उनकी सैलरी से कुछ पैसे कटते थे, जो रिटायरमेंट के बाद जीपीएफ का जो की जो ब्याज दर होती थी उस दौर में भी अधिकतम मानी जाती थी। अभी भी जो पुराने कर्मचारी हैं 2004 के पहले बहाल होने वाले, उनका जीपीएफ जाता है और उनकी जीपीएफ की राशि की पेंशन की वो ब्याज की दर काफ़ी हाई होती है। तो वो पैसा ब्याज के साथ मिलता था, उस पर कोई टैक्स नहीं लगता था रिटायरमेंट के बाद जो मिलता था, और इसके साथ पेंशन शुरू हो जाती थी। अब जो नई व्यवस्था nps के तहत है, new pension scheme के तहत, उसमें कितना बड़ा गड़बड़ झाला है, जैसा सरकारी कर्मचारी बताते हैं, यदि उस पर गौर किया जाए तो सारी चीज़ें साफ हो जाती है। इस नई पेंशन व्यवस्था के गड़बड़ झाले को समझने के लिए उन सरकारी कर्मचारियों से बात कीजिए जो अपनी उम्र की अधिकतम सीमा पर किसी न किसी सरकारी नौकरी में गए, 2004 के बाद गए और अब तक वो रिटायर हो चुके हैं। किसी को चौदह सौ रुपये तो किसी को बारह सौ रुपये nps के तहत पेंशन मिल रहा है और चालीस फीसदी पैसा nps का उन सरकारी कर्मचारियों को कभी नहीं मिलेगा जिसका ब्याज उन्हें हर महीने पेंशन के तौर पर हासिल होता है। दस फीसदी राशि वो कटाते हैं अपनी सैलरी से और उनकी सैलरी से जितना कटता है सरकार उतना अपने तरफ से कंट्रीब्यूट कर देती है। यानी किसी व्यक्ति ने रिटायरमेंट तक पचास लाख रुपए कर अपनी सैलरी से कटवाए हैं तो पचास लाख रुपए और सरकार अपनी तरफ से उसमें ऐड कर देगी। कुल जमा एक करोड़ रुपए हुए और एक करोड़ रुपए की साठ फीसदी राशि उसे रिटायरमेंट के वक्त दे दी जाएगी।
बचा 40 परसेंट, यानी एक करोड़ रुपए अगर कटे, एक करोड़ रुपए जमा हुए पेंशन फंड में nps के तहत, तो 60 लाख रुपए सरकारी कर्मचारी को रिटायरमेंट के समय मिल जाएंगे और जो 40 लाख रुपए है उसकी ब्याज की जो रकम होगी वो उन सरकारी कर्मचारियों को मिलेगी। अब उस 40 लाख रुपए की ब्याज की रकम कैसी होगी, क्या होगी, क्या बैंकों की स्थिति होगी, क्या अंतर्राष्ट्रीय मार्केट की स्थिति होगी, क्या उस समय का repo rate, reverse repo rate होगा, उसके हिसाब से तय होगा। और इन्हीं गतिविधियों के बीच यदि उस पेंशनधारी की मृत्यु हो जाती है तो उसरे, उसके आश्रितों को वो 40 फीसदी राशि कभी नहीं मिलेगी। इसी का नाम nps है, इसी का नाम new pension scheme है। और इसी गड़बड़ झाले के खिलाफ जब पुरानी पेंशन व्यवस्था की बहाली की मांग करते हुए सरकारी कर्मचारी इकट्ठा हुए तो सरकार को अब कहीं ना कहीं डर लगने लगा है। सरकार को डर लग रहा है कि इतना बड़ा वोट बैंक कहीं ना कहीं एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो देश के बड़े हिस्से में, चाहे वो मास्टर हो, डॉक्टर हो, प्रोफेसर हो, यही सोसाइटी का वो तबका होता है जो ओपिनियन मेकर का काम करता है, जो चाय पान की दुकानों से लेकर सरकारी दफ्तरों में आने वाले लोगों तक अपने तरीके से लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करता है या बताने की कोशिश करता है कि किस राजनीतिक दल के पक्ष में हवा चल रही है, कौन जीत सकता है। तो इतना बड़ा ओपिनियन मेकर यदि सिर्फ इस आधार पर चुनाव में खिलाफ हो जाए कि जो दूसरी पार्टी सत्ता में आएगी उसकी पेंशन व्यवस्था को बहाल कर देगी, तो सत्ता के अंदर का डर स्वाभाविक है। हिंदुस्तान के इतिहास में कोई भी राजनीतिक दल सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ जाकर उन्हें असंतुष्ट कर कर अपनी चुनावी संभावनाओं को बरकरार रखने की उम्मीद नहीं पाल सकता। यही सबसे बड़ा यथार्थ है। और आज की तारीख में जो बहस चल रही है कि पुरानी पेंशन व्यवस्था वापस दे दी जाए, उस बहस का सबसे बड़ा आधार यही है सामाजिक सुरक्षा। जिस प्रकार से इस देश में ओल्ड एज होम बढ़ते जा रहे हैं, सरकारी कर्मचारियों के घर के बुजुर्ग भी और सरकारी कर्मचारी भी रिटायरमेंट के बाद किसी ओल्ड एज होम में जगह तलाशते नजर आए, ये हिंदुस्तान का भविष्य यदि बनता जा रहा है तो इसके पीछे कहीं ना कहीं वो सामाजिक सुरक्षा की भावना और सामाजिक सुरक्षा से वंचित किए जाने, यानी सामाजिक सुरक्षा मतलब पेंशन जैसी सुविधा से वंचित किए जाने का भी एक परिणाम हो सकता है, जिस परिणामों को लेकर मौजूदा दौर में सामाजिक संगठन तो गंभीर है, सरकार गंभीर है या गंभीर नहीं है पक्के तौर पर नहीं कहा जा सकता। और पेंशन देने में उस सरकार को, उस पॉलिटिकल लीडरशिप को दिक्कत क्या है जो खुद अपनी पेंशन को बंद नहीं करती। ये सवाल इस लोकसभा चुनाव में जातीय जनगणना के साथ साथ दूसरा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। देखते हैं 3 दिसंबर का चुनावी नतीजा क्या केंद्र सरकार को इसके लिए मजबूर करेगा कि वो पेंशन पर अपनी घोषित नीति से पर पुनर्विचार करते हुए नजर आए? क्या केंद्र सरकार और भाजपा शासित राज्य सरकारों को इसके लिए मजबूर करेगा कि सामाजिक सुरक्षा को राजनीतिक दांव पेचों से और वोट बैंक के लिहाज से उससे अलग हटकर देखने पर मजबूर हो? वरना प्रदर्शन होते रहेंगे और सत्ता बदलने के बाद जो पॉलिटिकल पार्टी को सत्ता में आएगी, उसके बाद जो भारतीय जनता पार्टी की घोषित नीति है उसको लेकर के इस देश के वोटर का जो मिजाज है, हालात कहीं ये ना बन जाए कि सरकारी कर्मचारियों को दूसरी पार्टी आके जो पेंशन दे दे, उसके बाद उनके दिमाग में ये बात घर ना कर जाए कि कहीं फिर से बीजेपी आ गई तो पेंशन बंद ना कर दे। ये ज्यादा बड़ा डर है और इस डर को निकालने के लिए क्या नरेंद्र Modi की सरकार सरकारी कर्मचारियों की Old Pension Scheme को बहाल करेगी? सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न है, क्योंकि एक हाईली इनसिक्योर तबका गवर्नमेंट एम्प्लॉय भारत के मिडिल क्लास का हिस्सा होता है, उस मिडिल क्लास का हिस्सा जिसे सामाजिक तौर पर सबसे ज़्यादा इनसिक्योर यानी असुरक्षा की भावना से ग्रसित माना जाता है, वो तबका मिडिल क्लास सिंड्रोम कई लोग कहते हैं कि मिडिल क्लास की आधी एनर्जी इसी बात में जाती है कि जो उनकी सामाजिक आर्थिक हैसियत है उस हैसियत से वो नीचे ना चले जाएं, वो रिस्क नहीं लेते, और वो रिस्क नहीं लेते तो उस हैसियत से ऊपर जाने की उनकी क्षमता भी प्रभावित होती रहती है और मिडिल क्लास के अंदर ही वो बने रहना चाहते हैं। और दुनिया में जिस किसी देश में आप चले जाएं, कोई भी क्रांति, कोई भी अभियान, चाहे राजनीतिक हो या गैर राजनीतिक, तब तक सफल नहीं होता जब तक उसे उस देश के मिडिल क्लास का, मध्यम वर्ग का समर्थन हासिल ना हो। और मध्यम वर्ग का समर्थन मौजूदा दौर में पक्के तौर पर कहा जा सकता है कि इस देश के Old Pension Scheme की डिमांड करने वाले, उसकी पुनर्बहाली की मांग करने वाले लोगों के साथ अब खड़ी होती हुई दिखाई दे रही है। क्या रंगकर्मी, क्या लोक गायक, क्या सामाजिक संगठन, क्या वृद्धाश्रम चलाने वाले लोग, क्या अलग-अलग राज्यों के मध्य, मध्यम वर्ग के लोग, छात्र, किसान, सभी इस Old Pension Scheme के साथ अपने आप को जोड़ते हुए दिख रहे हैं। वरना दिल्ली में हर महीने इतना बड़ा जमावड़ा लग जाए और गोदी मीडिया उसको कवर करने की हिमाकत ना करे, कहीं ना कहीं ये उस डर का परिणाम है जिस डर से निकलने की कवायद सत्ता के साथ-साथ सत्ता में बैठे हुए राजनीतिक दल को भी है कि ये मामला सिर्फ इस चुनाव भर का नहीं है। तो देखते हैं ये मामला इस चुनाव भर का है या ये मामला आगे का है। जब का भी हो, ये मामला इस देश के तकरीबन एक करोड़ लोगों की सामाजिक सुरक्षा का मामला है और सामाजिक सुरक्षा के मामले को राजनीतिक चश्मे से इतर जाकर सत्ता देख पाती है या नहीं देख पाती है, इसी पर इस आंदोलन का भविष्य तय होता है। फिलहाल के लिए इतना ही, और यदि आपने News Launcher को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।